हेलो फ्रेंड्स, आज से हम रेमंड मर्फी की english grammar की book English grammar in use को स्टार्ट कर रहे हैं। इस बुक के हर एक चैप्टर की स्टार्टिंग में पहले कुछ रूल्स बताए गए हैं और लास्ट में एक्सरसाइजेस दी गई हैं। हम रूल्स और एक्सरसाइजेस दोनों ही चीज़ें देखेंगे। ये बुक उन सभी स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट है जो अभी english grammar में बिगनर हैं। आज का पहला टॉपिक Some और Any के बारे में है। Some और Any इन दोनों का अर्थ कुछ, थोड़ा या कोई होता है। Some और Any का अर्थ होता है कुछ, थोड़ा या कोई, पर इनके यूज में कुछ डिफरेंसेस हैं। जैसे इस फिगर में ये लड़की बोल रही है I have some money. I have some money ये पॉजिटिव सेंटेंस है। पॉजिटिव सेंटेंस का मतलब होता है जिसमें नॉट ना लगा हुआ हो, इसे अफर्मेटिव सेंटेंस भी बोलते हैं। I have some money ये पॉजिटिव सेंटेंस है, यानी इसमें नॉट नहीं लगा है। वहीं राइट साइड में ये लड़का बोल रहा है I don't have any money, यहाँ पर नॉट का यूज किया गया है, यानी ये नेगेटिव सेंटेंस है। Some का यूज हमेशा पॉजिटिव सेंटेंस में करते हैं और Any का यूज नेगेटिव सेंटेंस में करते हैं। देखिए इन तीन एग्जाम्पल्स में Some का यूज किया गया है। इन तीनों एग्जाम्पल्स में Some का यूज इसीलिए किया गया है क्योंकि ये सेंटेंस पॉजिटिव हैं। राइट साइड में दिए गए ये तीन एग्जाम्पल्स, तीनों ही एग्जाम्पल्स में नॉट का यूज किया गया है, यानी ये सेंटेंस नेगेटिव है, इसीलिए इन तीनों एग्जाम्पल्स में Any का यूज किया गया है। तो पहला रूल यही है कि Some का यूज हमेशा पॉजिटिव सेंटेंस में करते हैं, जैसा कि लेफ्ट साइड के तीनों ही एग्जाम्पल्स में Some का यूज किया गया है, और Any का यूज नेगेटिव सेंटेंस में करते हैं। राइट साइड के तीनों ही एग्जाम्पल में नॉट का यूज किया गया है, यानी ये नेगेटिव सेंटेंस है, इसीलिए यहाँ पर Any का यूज किया गया है। किसी भी क्वेश्चन वाले सेंटेंस में Any का यूज हम करते हैं, जैसे इन तीनों ही सेंटेंस में Any का यूज इसीलिए किया गया है क्योंकि ये सेंटेंस क्वेश्चन से स्टार्ट हुए हैं, यानी ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, इसीलिए इन सेंटेंस में Any का यूज किया गया है। पर अगर सेंटेंस में कभी किसी भी चीज़ को ऑफर किया जाता है तो फिर वहाँ पर Any का यूज नहीं करते हैं, Some का यूज करते हैं। एग्जाम्पल में जैसे कहा गया है would you like some coffee, क्या आप कुछ कॉफ़ी लेंगे, क्या आप थोड़ी कॉफ़ी लेंगे। यहाँ पर कॉफ़ी ऑफ़र की गई है, इसलिए यहाँ पर इंटेरोगेटिव सेंटेंस होने के बावजूद भी सम का यूज किया गया है। तो दूसरा रूल यही है कि इंटेरोगेटिव सेंटेंस में Any का यूज़ तो हम करते हैं, पर अगर कभी भी सेंटेंस में कोई चीज़ ऑफ़र की जाती है तो वहाँ पर Any का यूज़ नहीं करते हैं, Some का यूज़ करते हैं। जैसे इस एग्जाम्पल में कॉफ़ी ऑफ़र की गई है, इसलिए इंटरोगेटिव सेंटेंस होने के बावजूद भी यहाँ Any का यूज़ ना करके Some का यूज किया गया है। अगर सेंटेंस में कोई चीज़ मांगी जाती है तो भी सेंटेंस में Some का यूज किया जाता है। इन दोनों एग्जाम्पल्स में आप देख सकते हैं Some का यूज किया गया है। पहले सेंटेंस में can I have some soup please, यहाँ पर सूप मांगा गया है, इसीलिए इंटरोगेटिव सेंटेंस होने के बावजूद भी Some का यूज किया गया है। इसी तरह से दूसरे एग्जाम्पल में can you lend me some money, क्या आप कुछ पैसा मुझे उधार दे सकते हैं। यहाँ पैसा मांगा जा रहा है, इसलिए क्वेश्चन वाला सेंटेंस होने के बावजूद भी, यानी कि इंटेरोगेटिव सेंटेंस होने के बावजूद भी Some का यूज किया गया है। तो दूसरा रूल यही है कि क्वेश्चन वाले सेंटेंस में, यानी कि इंटेरोगेटिव वाले सेंटेंस में Any का यूज करते हैं, लेकिन अगर सेंटेंस में कोई चीज़ ऑफर की जाती है या कोई चीज़ मांगी जाती है तो क्वेश्चन वाला सेंटेंस होने के बावजूद भी वहाँ पर Some का ही यूज करते हैं, Any का नहीं। जैसे इस सेंटेंस में कॉफ़ी ऑफर की गई और यहाँ पर पैसे मांगे जा रहे हैं या सूप मांगा जा रहा है, तो ये सभी सेंटेंस क्वेश्चन से स्टार्ट हैं, यानी इंटरोगेटिव सेंटेंस हैं, फिर भी यहाँ पर Some का यूज किया गया है, Any का नहीं। अब कुछ एक्सरसाइजेस देख लेते हैं जो कि इसी रूल्स पर बेस्ड हैं। पहले सेंटेंस में I bought some cheese but I didn't buy any bread. पहले सेंटेंस के पहले पार्ट में Some का यूज इसलिए किया गया है क्योंकि ये सेंटेंस पॉजिटिव है। पहला पार्ट सेंटेंस का पॉजिटिव है, जबकि सेंटेंस का दूसरा पार्ट नेगेटिव है, क्योंकि यहाँ पर I didn't यानी कि I did not लिखा है, नॉट होने की वजह से यहाँ पर Any का यूज किया गया है। सेकेंड सेंटेंस में in the middle of the room there was a table and some chairs, यहाँ पर Some का यूज किया जाएगा क्योंकि सेंटेंस पॉजिटिव है। तीसरे सेंटेंस में आर नॉट लिखा है, इसलिए यहाँ पर Any का यूज किया जाएगा। नेगेटिव सेंटेंस में Any का यूज किया जाता है। आंसर हो जाएगा there are not any shops in the part of town. Fourth sentence में Gary and Alice don't have any children, यहाँ पर डोंट में नॉट लगा है, इसलिए यहाँ पर Any का यूज किया जाएगा। नेगेटिव सेंटेंस होने पर Any का यूज करते हैं। फिफ्थ सेंटेंस में do you have any brothers और सिस्टर्स, क्योंकि सेंटेंस क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट है, क्योंकि सेंटेंस इंटेरोगेटिव है, इसलिए यहाँ पर Any का यूज किया जाएगा।
सिक्स सेंटेंस में there are some beautiful flowers in the garden. Sentence क्योंकि पॉजिटिव है इसलिए यहाँ पर सम का यूज किया जाएगा। सेवन सेंटेंस में do you know any good hotel in London, do you know any good hotels in London, ये सेंटेंस इंटेरोगेटिव है इसीलिए यहाँ पर Any का यूज किया जाएगा। Would you like some tea, यहाँ पर चाय ऑफर किया जा रहा है कि क्या आप कुछ चाय लेंगे, क्या आप थोड़ी सी चाय लेंगे, इसलिए सेंटेंस में सम का यूज किया जाएगा। ध्यान रखिए इंटेरोगेटिव सेंटेंस में Any का यूज़ तो हम करते हैं, पर कोई चीज़ जब ऑफर की जाती है या कोई चीज़ जब मांगी जाती है तो वहाँ पर Any का यूज़ नहीं करते हैं, सम का यूज करते हैं, इसलिए इस सेंटेंस में सम का यूज किया जाएगा। आंसर होगा would you like some tea, answer दिया गया यस प्लीज़। नाइन्थ सेंटेंस में when we were on holiday we visited some interesting places, यहाँ पर सम का यूज किया जाएगा क्योंकि सेंटेंस पॉजिटिव है। Tenth sentence don't buy any rice, क्योंकि सेंटेंस में नॉट लगा है, सेंटेंस में डू नॉट यानी नॉट का यूज किया गया है, इसलिए यहाँ पर Any का यूज किया जाएगा। आंसर होगा don't buy any rice, we don't need any. इसके सेकेंड पार्ट में भी Any का यूज किया जाएगा क्योंकि इसका दसवें सेंटेंस का सेकेंड पार्ट भी नेगेटिव है, नॉट यूज किया गया है, इसलिए यहाँ पर भी Any का यूज किया जाएगा। ग्यारहवें सेंटेंस में I went out to buy some bananas, sentence positive है इसलिए सम का यूज किया जाएगा, जबकि इसका दो दूसरा पार्ट है वो नॉट से है इसलिए यहाँ पर Any का यूज होगा, but they did not have any. Last sentence I am thirsty, can I have some water please, क्योंकि सेंटेंस इंटरोगेटिव है, क्योंकि सेंटेंस क्वेश्चन से स्टार्ट है, इसलिए यहाँ पर सम का यूज किया जाएगा, can I have some water please. और इंटरोगेटिव सेंटेंस में यहाँ पर पानी मांगा जा रहा है और कभी भी सेंटेंस में जब कोई चीज़ मांगी जाती है तो वहाँ पर सम का ही यूज करते हैं, इसलिए यहाँ पर can I have some water होगा।